हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक फैक्ट लेके आया हूँ। कुछ लोगों को ये पसंद भी आएगा, कुछ लोगों को नापसंद भी आएगा, कुछ लोग को बुरा भी लगेगा। तो ये एक फैक्ट है कि बहुत सारे ट्विटर पे अभी harbhajansingh और gautamgambhir ने खुल के बोला है कि हमारे देश में जो है क्रिकेट सिर्फ एक इंसान से जोड़ दिया जाता है, उसके अलावा क्रिकेट में और भी कोई खिलाड़ी कुछ भी योगदान नहीं देता है। बस एक कप्तान ही होता है जो कि सारा योगदान देता है और सिर्फ वो ही अकेला ट्रॉफी जिताता है, बाकी सभी 10 के 10 खिलाड़ी बेकार होते हैं, सिर्फ वो एक कप्तान होकर वो पूरा मैच जिता देता है। लेकिन विडंबना ये है, जब ऑस्ट्रेलिया या कोई भी देश वर्ल्ड कप जीतती है तो सुर्खियां ऑस्ट्रेलिया या किसी भी विजेता देश पर बनती है, लेकिन जब भारतीय जीतते हैं तो सिर्फ और सिर्फ कप्तान पे ये सुर्खियां बनती है। लेकिन जब वही खिलाड़ी टीम में होते हुए, ये फैक्ट है, और वही खिलाड़ी जब टीम में होते हुए मैच हारता है तो फिर ये सुर्खियां क्यों नहीं बनता? और आज के तारीख में एक खिलाड़ी को इतना बड़ा दर्जा क्यों दे दिया जाता है, जबकि वो खिलाड़ी बहुत सारे टूर्नामेंट, आईसीसी के टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया है, लेकिन वो खिलाड़ी टीम को जीत नहीं दिला पाया है। जब मौका था 2019 में, वहां पर भी वो खिलाड़ी टीम को जीत नहीं दिला पाया, फिर भी हम उसको इतना महान, हर इतनी पॉपुलैरिटी उसको दे चुके हैं कि उसको एक क्रिकेटर से ऊपर हम मान चुके हैं। ऐसा ये harbhajansingh नहीं बोलते हैं, gautamgambhir का भी यही स्टेटमेंट है। gautamgambhir भी बोलते हैं कि आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीतने पर gautamgambhir का क्या कहना है, हमारा देश टीम को लेकर जुनूनी नहीं है बल्कि बड़े खिलाड़ियों को लेकर जुनूनी है। इनका किस तरफ इशारा है आप समझ सकते हैं। हम एक खिलाड़ी को टीम से बड़ा मानते हैं। इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और बाकी देशों में टीम बड़ी है, एक खिलाड़ी नहीं। यही वजह है कि हम लंबे समय से आईसीसी ट्रॉफी नहीं जीत सके हैं। हम उस खिलाड़ी से क्वेश्चन भी नहीं कर पाते हैं कि आप ये मैच क्यों हारा। हम उसको एक भगवान के दर्जे की, एक भगवान मान चुके हैं। अगर वो हार भी जाता है तो हम बोलते हैं कि टीम ने खराब खेला है, हमारे कप्तान ने बहुत अच्छा कप्तानी किया था, टीम ने खराब खेला। एक ऐसा खिलाड़ी जो विकेट के पीछे खड़ा होकर मैच का रुख बदल देता था, वो खिलाड़ी एक ऐसा खिलाड़ी होता था जो विकेट के पीछे रह के मैच बदल देता था। वो खिलाड़ी टीम में नहीं होने से टीम आईसीसी ट्रॉफी हार रही है। चलिए मान लेते हैं वो टीम में हो नहीं है तो टीम आईसीसी ट्रॉफी हार रही है। आपके सामने आज मैं ऐसा ऐसा फैक्ट लेके आने वाला हूँ ना। महेंद्र सिंह धोनी 2004 में इंटरनेशनल क्रिकेट में आ गए, उसके बाद उन्होंने आईसीसी ट्रॉफी में किस किस ट्रॉफी में उन्होंने पार्टिसिपेट किया है, उसका रिजल्ट क्या रहा है, उन्होंने वो रिजल्ट क्यों नहीं चेंज किया। अगर वो इतने बड़े खिलाड़ी थे तो उनको अपने बलबूते पे वो रिजल्ट चेंज करना चाहिए था, टीम को चैंपियन बनाना चाहिए था। आज हम उसी पे बात करेंगे। पहले बात कर लेते हैं हम ऑस्ट्रेलिया जैसी मजबूत टीम जिसके पास आज के तारीख में सारे ट्रॉफी हैं। ऑस्ट्रेलिया, ये जो पिक आप देख रहे हो ना, ये पिक ऑस्ट्रेलिया के किसी क्रिकेटर ने नहीं शेयर किया है, ये पिक्चर शेयर किया आईसीसी ने।
आईसीसी ने ये पिक्चर इसलिए शेयर किया है क्योंकि आज ऑस्ट्रेलियन टीम के पास सारे आईसीसी इवेंट के ट्रॉफी हैं। इन्होंने 5 बार आईसीसी वर्ल्ड कप का खिताब जीता है, एक बार T20 world cup का खिताब जीता है, दो बार चैंपियंस ट्रॉफी जीत चुके हैं, एक बार आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब जीत चुके हैं। और ये जो 5 खिलाड़ी आपको दिख रहे हैं ना, ये पांचों खिलाड़ी ने ये जो तीन बड़े टूर्नामेंट है, तीनों टूर्नामेंट ये पांचों खिलाड़ी ने जीता है वर्ल्ड कप आईसीसी के, ये पांच खिलाड़ी। तो ये एक रिकॉर्ड है, ये ऐसे ही नहीं जीता है, इसके लिए इन्होंने बहुत कड़ा परिश्रम किया है। ये 5 जो खिलाड़ी है, पांचों खिलाड़ी ने इस 3 ट्रॉफी में इन्होंने पार्टिसिपेट किया है और अभी लिविंग लेजेंड है माना जाए तो उसमें अतिशयोक्ति नहीं होगी। एक और मैं फैक्ट बताना चाहूंगा, रिकी पॉन्टिंग 2003 का वर्ल्ड कप जिताते हैं, 2006 का आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जिताते हैं, 2007 का वर्ल्ड कप जिताते हैं। फिर भी रिकी पॉन्टिंग ऑस्ट्रेलिया में भगवान नहीं माने जाते हैं। उनका एक मैच ग्राफ खराब कर जाता है, उनको टीम से निकाल दिया जाता है। वो टीम के सामने बोलते हैं वहां पे मैनेजमेंट को जाके कि मुझे एक मौका दो, मैं अपना फॉर्म में आने की कोशिश करूंगा। लेकिन हमारे देश में वैसा नहीं है, खिलाड़ी ने एक वर्ल्ड कप जिता दिया, हमने उसको शीर्ष पे बैठा दिया, आज की तारीख में भगवान बना के बैठा दिया। तो ये चीजें आज उनके साथ खेलने वाले खिलाड़ियों ने अब ये चीजें बोलना शुरू किया। ये चीज आज नहीं, आज से पहले भी बोला जा चुका है। yuvrajsingh ने बहुत साल पहले बोला था कि yuvrajsingh के टैलेंट से महेंद्र सिंह धोनी जलता है। ये बिल्कुल सही बात है। इस पे और मैं एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन एक चीज मैं बता देता हूं, इस बंदे का, महेंद्र सिंह धोनी का, जो अपने भाई के साथ इसका संबंध अच्छा नहीं है, तो ये किसी के लिए भी अच्छा नहीं सोच सकता है। ये डबल फेसेस इंसान है, इसका दो फेस है, एक पब्लिक प्लेस में अलग है और पर्सनल लाइफ में अलग है। जिसने अपने भाई से लगभग 16-17 साल से बात नहीं किया है, समझ लीजिए उसके दिल में कितना कितना घृणा भरा हुआ है। वो इंसान कितना दिल का कितना काला इंसान होगा कि वो अपने भाई से। इस पर भी एक वीडियो बनाऊंगा क्यों दोनों भाई के बीच में मतभेद आया। तो यहाँ पे अब बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया को ये जो फल मिला है वो ऐसे नहीं मिला है। इसके टॉप बॉलर जो मिशेल स्टार्क है, मिशेल स्टार्क ने बोला है, money will come and go but I am very very grateful for the opportunity I had over 100 years of test cricket and there have been less than 500 men who have played for Australia that makes it special for me, so I don't regret the money from IPL। इन्होंने आईपीएल की ना बूंद फाड़ के रख दिया, आईपीएल को एकदम नकार दिया है। इन्होंने बोला है कि मनी आता है, पैसा आता है जाता है, ये कोई मैटर नहीं करता है। आपके लिए सबसे बड़ा अपॉर्चुनिटी ये होता है कि जो आपका लेगेसी चला आ रहा है उस लेगेसी को लेकर आप आगे बढ़ते हो, एक बड़े अपॉर्चुनिटी, बड़े क्रिकेट की तरफ जाते हो, बड़े बड़े टूर्नामेंट जीतते हो, ये आपका इम्पैक्ट होता है। ये खिलाड़ी ये चीज बताता है कि ये देश आज इस देश के पास सारा ट्रॉफी है, तो बस एक ही रीजन है कि इस देश के खिलाड़ियों ने इसके लिए जुझारू मेहनत किया है, पैसे के पीछे नहीं भागा है। ये मिशेल स्टार्क, अगर मिशेल स्टार्क लास्ट टाइम जब आईपीएल में आया था ये 7 करोड़ 8 करोड़ में बिका था, इस बार भी इस बार भी आता 10-12 करोड़ में बिक जाता, लेकिन ये पैसे को वरीयता नहीं दिया। ये अपने टीम के लिए वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में खेलने के लिए आईपीएल से दूरी बनाया और यहाँ पे इसका फल दिखता है कि ये टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीत चुकी है। भारतीय टीम आईपीएल के चक्कर में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप हार चुकी है। अब आते हैं महेंद्र सिंह धोनी। ये तो आपको पता ही है कि महेंद्र सिंह धोनी 2007 का world cup, T20 world cup जो कि इनॉग्रेशन था वो जिताया, 2011 का ओडीआई वर्ल्ड कप 6 मार के जिताया, 2013 का वर्ल्ड कप चैंपियंस ट्रॉफी इन्होंने जिताया। लेकिन उसके बाद और उसके पहले उन्होंने कोई भी मैच क्यों नहीं जीता है? 2007 का वर्ल्ड कप हुआ, उसमें इन्होंने कोई खास प्रदर्शन नहीं किया, टीम पहले राउंड में आउट हो गए। 2006 के चैंपियंस ट्रॉफी में ये लीग में ही आउट हो गए। अब 2015 के वर्ल्ड, 2009 के वर्ल्ड कप T20 world cup में ये लीग में अगले स्टेज तक नहीं जा पाए। 2010 के वर्ल्ड कप में अगले स्टेज तक नहीं जा पाए। 2012 के वर्ल्ड कप में अगले स्टेज तक नहीं जा पाए। 2014 के वर्ल्ड कप में फाइनल में हार गए, वहां पे धोनी ने क्यों नहीं जिताया? इस सभी मैचों में धोनी पार्टिसिपेट कर रहे थे। 2009 के world cup T20 world cup में भी पार्टिसिपेट कर रहे थे, लेकिन टीम लीग से ऊपर नहीं जा पाई। 2010 में भी लीग से ऊपर नहीं जा पाई। 2012 में भी लीग से ऊपर नहीं जा पाई। 2014 में फाइनल पहुंची, लेकिन फाइनल में श्रीलंका से हार गई। वहां पे धोनी, ये सभी टूर्नामेंट में धोनी ने क्यों नहीं जिताया? 2015 में सेमीफाइनल में पहुंचे, वहां भी हार गए। और ये सभी मैच में ही कप्तान भी थे, तो वो चमत्कार फिर क्यों नहीं हुआ? सिर्फ वहीं पे वो चमत्कार रुक क्यों गया? जब आप सिंगल हैंडली पूरा क्रेडिट लेते हो तो ये सभी टूर्नामेंट क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं था? ये सभी टूर्नामेंट सिर्फ आप अपने बलबूते जीते थे। मैं ये भी फैक्ट बताऊंगा, 2007, 2011, 2013 के वर्ल्ड कप में इनका क्या योगदान था, इनका क्या योगदान था, बाकी खिलाड़ियों ने क्या योगदान दिया था, वो भी डिस्कस करूंगा। तो पहले बात करता हूँ 2007 के वर्ल्ड कप का। तो आइए बात करते हैं 2007 के वर्ल्ड कप का। ये स्कोर कार्ड है 2007 के वर्ल्ड कप का, जिसमें धोनी ने मैच जिताया। 2007 के वर्ल्ड कप में इन्होंने ये मैच जिताया, ठीक है। यहाँ पे आप देखो gautamgambhir 75 रन बनाता है, 75 रन 54 गेंदों पे, जो कि बहुत ही मूल्यवान रन था। महेंद्र सिंह धोनी क्या करता है, 6 रन बनाता है, फिर भी सारा क्रेडिट इन्हीं को चला जाता है कि महेंद्र सिंह धोनी ने मास्टर स्ट्रोक खेला, जोगिंदर शर्मा को लाया और उन्होंने मैच फंसा दिया और उन्होंने ये उनको आउट करा के मैच जीत लिया। लेकिन gautamgambhir का जो परफॉर्मेंस था वो इतना नेग्लिजेंस और इतना लोग क्यों भूल गए कि gautamgambhir अगर वो 75 रन नहीं मारता तो टीम क्या 157 तक पहुंच पाती? yuvrajsingh अगर उस पूरे टूर्नामेंट में एक हैंडली मैच नहीं जीताता तो क्या इंडियन टीम वहां पे फाइनल में पहुंच पाती? yuvrajsingh ही एक ऐसा खिलाड़ी था जिसने लगातार 6 गेंदों पे 6 छक्के मार के इंग्लैंड जैसे देश को बैकफुट पे धकेल दिया था। और yuvrajsingh ऐसा खिलाड़ी था जिसने सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था और उन्होंने टीम को सेमीफाइनल के ऊपर फाइनल पहुंचाया था। तो यहाँ पे सिर्फ महेंद्र सिंह धोनी की चर्चा क्यों कि महेंद्र सिंह धोनी आया, टीम को विनर बना दिया, उसके बाद कोई भी ऐसे इवेंट नहीं हुए। gautamgambhir का 75 रन कोई किसी को याद नहीं। महेंद्र सिंह धोनी ने 2007 का वर्ल्ड कप जिताया था, सभी को याद है। अब मैं आपको बॉलिंग के ऊपर आता हूँ, जो मास्टर स्ट्रोक स्ट्रोक बोला जाता है ना, इतने सालों से हम लगभग 15-16 सालों से मास्टर स्ट्रोक मास्टर स्ट्रोक सुनते हैं। चलिए आपको उसके बॉलिंग पे बताता हूँ क्या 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 इफेक्ट था, क्यों उसको लगाया गया था वो बता। अब यहाँ पे देखिए बॉलिंग में इनके पास फास्टर कौन था? आरपी सिंह, श्रीसंत, इरफान पठान, और इनके पास harbhajansingh, यूसुफ पठान। अब यहाँ पे एक चीज ये था कि सामने जो खेल रहा था मिसबाह उल हक खेल रहा था। मिसबाह उल हक harbhajansingh को 19वें ओवर में, 18वें ओवर में अच्छा खासा उसने पिटाई कर दिया था, उसमें 17-18 रन उसको ठोक दिए थे, लग गया था। इसीलिए टीम महेंद्र सिंह धोनी नहीं, टीम चाह रही थी कि स्पिनर के साथ नहीं जाए, क्योंकि उनके पास और कोई विकल्प नहीं था, उनके पास कोई पेसर नहीं था जो कि पेस बॉल निकाल सके। तो उनके पास बस एक ही ऑप्शन बचता था, जोगिंदर शर्मा। जोगिंदर शर्मा का ऑप्शन बचता था, वो ब्लास्ट ऑप्शन था, उनसे ओवर कराने की कोई उनको नहीं लगी हुई थी, वो लास्ट ओवर उनका था जोगिंदर शर्मा। जोगिंदर शर्मा वो अगर वहां पे हरभजन, ये इरफान पठान, श्रीसंत, तो जोगिंदर शर्मा के एक ओवर बच जाते। जोगिंदर शर्मा को बॉलिंग में लगाने का कोई इरादा नहीं था, वहां पे मजबूरी में जोगिंदर शर्मा एक पेसर थे, उनका बॉल थोड़ा तेज आता था और मिसबाह उल हक स्पिनर को अच्छा खेल रहे थे, इसी मजबूरी में जोगिंदर शर्मा को लगाया गया था। इसको मास्टर स्ट्रोक नहीं बोलते हैं, ये मास्टर स्ट्रोक नहीं था। जोगिंदर शर्मा बस मैच में एक फास्टर होने के वजह से उनको बॉल दिया गया था। अब मिसबाह उल हक बोलता है ना कि महेंद्र सिंह धोनी ने इशारे से श्रीसंत को ऊपर बुलाया, कुछ नहीं, सभी खिलाड़ी को पता था कि मिसबाह उल हक पुल शॉट बहुत अच्छा खेलता है, स्कूप बहुत अच्छा खेलता है, वो स्कूप ट्राई करेगा ही करेगा, क्योंकि उसकी स्पेशलिटी थी कि वो स्कूप ट्राई करता ही करता, उस ओवर में वो मारता ही मारता स्कूप। फास्टर के अगेंस्ट फास्टर जब भी गुड लेंथ की बॉल डालना जाता है या यॉर्कर कराने की कोशिश करता, वो स्कूप करता ही करता। वो सभी को पता था, एक छोटा सा बच्चा था ना, क्रिकेट अगर देखता है उसको ही पता था कि वो किसी भी बॉलर को स्कूप बहुत अच्छा खेलता है मिसबाह, तो उस ओवर में वो स्कूप मारता ही मारता, इसीलिए वो लेग साइड में एक फील्डर लगा रखा था फाइन लेग बाउंड्री पे। वहां पे महेंद्र सिंह धोनी का कोई भी मास्टर स्ट्रोक नहीं था। अगर आप इसको मास्टर स्ट्रोक बोलोगे तब तो क्रिकेट खेलने का कोई मतलब नहीं है, जब आपको खिलाड़ी का कमजोरी ना पता हो, आपको पता ना हो कि ये खिलाड़ी कहाँ पे कब क्या शॉट खेलेगा, इसको मास्टर स्ट्रोक नहीं बोलते हैं। वहां पे सभी खिलाड़ियों का विचार, वहां पे सभी खिलाड़ी, वहां पे एक्सपीरियंस प्लेयर वीरेंद्र सहवाग थे, gautamgambhir थे, तो इन लोगों से इन्होंने विचार करके टीम को वहां पे एक प्लेयर खड़ा किया था। यहाँ पे कोई मास्टर स्ट्रोक नहीं था, फिर भी क्रेडिट महेंद्र सिंह धोनी ले जाते हैं। अब हम आते हैं इन्होंने कौन कौन से इस आईसीसी ट्रॉफी में पार्टिसिपेट किया है और उसमें इनका क्या योगदान रहा है। अब आते हैं 2011 के फाइनल पे। इस मैच में जहीर खान, पूरे टूर्नामेंट में जहीर खान ने 21 विकेट लिए थे। जहीर खान ने 2 विकेट लिए थे, मुनाफ पटेल को कोई नहीं, harbhajansingh को 1, 2, 1, yuvrajsingh को 2 विकेट। इन्होंने ऑलराउंड परफॉर्मेंस दिया था, इसके लिए yuvrajsingh को मैन ऑफ the series भी दिया गया। तो अब बात करते हैं स्कोर कार्ड। स्कोर कार्ड देखिए, स्कोर कार्ड में gautamgambhir, अगर तो इस स्कोर में क्या gautamgambhir का कोई योगदान नहीं है? 97 रन जो इन्होंने टेम्परामेंट, जो डेडिकेशन दिखाया, इनके टी शर्ट पे वो मिट्टी दिख रहा था और इनके टी शर्ट पे जो इन्होंने ड्राइव मारा था, उनके टी शर्ट पे दिख रहा था कि इस खिलाड़ी ने क्या टेम्परामेंट दिखाया। ये स्कोर कार्ड बताता है कि अगर gautamgambhir की वो इनिंग नहीं आती तो भारतीय टीम कितनी मुसीबत में फंस सकती थी, क्योंकि इसके बाद कोई भी, सुरेश रैना ये एक रिकॉग्नाइज्ड बैट्समैन थे, उसके बाद कोई भी खिलाड़ी नहीं था। भारतीय टीम वो मैच फंस गया था क्योंकि भारत के जो दो भरोसेमंद खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग सस्ते में निपट गए थे। तो यहाँ पर gautamgambhir और harbhajansingh का जो मुद्दा है, जो कहना है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब आते हैं हम चैंपियंस ट्रॉफी 2013 के ऊपर। चैंपियंस ट्रॉफी 2013 का फाइनल मैच इंडिया और इंग्लैंड के बीच में, जिसमें धोनी ने मैच जिताया, धोनी ने मैच जिताया, धोनी ने मैच जिताया। वहां पे मैच जो कि रिड्यूस किया गया बारिश की वजह से, 20 ओवर का मैच हुआ। rohitsharma, शिखर धवन ओपन करने आए। वहां पे viratkohali ने एक बहुत ही अच्छी इनिंग खेली 43 रनों की, शिखर धवन के बल्ले से आए 31 और महेंद्र सिंह धोनी के बल्ले से आया 0। फिर भी ये हीरो। रविंद्र जडेजा के बल्ले से आए 33, 25 गेंदों पे, फिर भी msdhoni hero हो गए। msdhoni ने मैच जिताया, विकेट के पीछे से मैच को बदल दिया। अब यहाँ पे महेंद्र सिंह धोनी कैसे हीरो हो सकते हैं भाई? वहां पे viratkohali का प्रदर्शन है, वहां पे जडेजा का प्रदर्शन है, शिखर धवन का प्रदर्शन, फिर भी महेंद्र सिंह धोनी क्यों, ऐसा क्यों? फिर हम आते हैं बॉलिंग के ऊपर। चलिए, इन्होंने बहुत अच्छा दिमाग लगाया, बॉलिंग से जिताया। चलिए अब बात करते हैं बॉलिंग में देखिए रविचंद्रन अश्विन ने 4 ओवर में 15 रन देके 2 विकेट लिए। अब इनके काबिलियत पे तो कोई भी शक नहीं कर सकता। आखिरी विकेट इन्होंने ही लिया था। क्या बॉलिंग थी इनकी, इनकी काबिलियत पे तो शक नहीं किया जा सकता है। रविचंद्रन, क्या महेंद्र सिंह धोनी ने ये ओवर डाला था इनके नाम से? ऐसा तो नहीं है ना। हमारे देश की यही विडम्बना है कि हम एक खिलाड़ी विशेष को बहुत ऊंचा दर्जा दे देते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो खिलाड़ी खेलता है उसका उतना अच्छा दर्जा नहीं मिल पाता है। ये बात yuvrajsingh भी बहुत पहले देख कर चुका है। और yuvrajsingh जैसा खिलाड़ी इंडियन टीम को ना तो मिला था, ना मिलेगा, और ये ना अभी इन प्रेजेंट टाइम ना है ना होगा। अगर मैं yuvrajsingh जैसा खिलाड़ी होता तो टीम इंडिया आज के तारीख में कम से कम 1-2 आईसीसी ट्रॉफी इनके पास जरूर होता, बिल्कुल होता। लेकिन इंग्लैंड, इयोन मॉर्गन जैसा खिलाड़ी इंग्लैंड को पहली बार 40 साल के हिस्ट्री में पहली बार मैच जिताता है, वर्ल्ड कप जिताता है, फिर भी वो इयोन मॉर्गन को परफॉर्मेंस के बेस पे बाहर किया जाता है। उनको उतनी अच्छी ट्रीटमेंट नहीं मिलता जितना अच्छा हमारे देश में मिलता है। चलिए अब बात करते हैं आईसीसी ट्रॉफी की, आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी की। 2006-7 में खेला गया था। इंडिया के ग्रुप में जो था ऑस्ट्रेलिया था, वेस्ट इंडीज था, इंडिया था। इसमें महेंद्र सिंह धोनी भी खेल रहे थे दोस्तों।
हम लोग जो अपना सब कुछ मान चुके हैं धोनी धोनी धोनी, वो भी खेल रहे थे, लेकिन इंडिया का क्या कंडीशन था उस मैच में, क्यों नहीं जिताया इन्होंने? इंडिया ने तीन मैच खेले, 3 में से 2 मैच हार गए, आप ग्रुप से भी आगे नहीं बढ़ पाए। यार पहला मैच इन्होंने जीता इंग्लैंड के खिलाफ 4 विकेट से, दूसरा मैच वेस्ट इंडीज से हार गए 3 विकेट से, 2 बॉल रह ही गए थे, और तीसरा मैच ऑस्ट्रेलिया से हार गए 6 विकेट से, उसमें 26 बॉल बचे हुए थे। फिर भी महेंद्र सिंह धोनी ने नहीं जीता है, क्यों नहीं जीता है? अब बात करते हैं दूसरे आईसीसी ट्रॉफी। अब बात करते हैं 2009 के ICC men's T20 world cup का। 2007 में इंडिया टीम जीत के आगे आई थी अपनी ट्रॉफी का, हम ट्रॉफी को बचाएंगे, लेकिन क्या हुआ, ग्रुप में तो मैच जीते आयरलैंड से, बांग्लादेश से, एकदम आगे बढ़े शान से, और वहां पे तीनों मैच हार गए। वेस्ट इंडीज से हार गए 7 विकेट से, 8 बॉल बचे हुए थे। इंग्लैंड से हार गए 3 रन से, वहां पर भी 3 रन से हार गए, और फिर साउथ अफ्रीका से हार गए 12 रनों से, वहां पर धोनी नहीं जीता है, उस मैच में भी धोनी कप्तान थे। क्या हो गया? आईसीसी ट्रॉफी जिताने के मास्टर माने जाते हैं, क्यों नहीं जीता फिर? अब चलिए, अब बात करते हैं, चलिए यहाँ पे गलती हो गई, साथी खिलाड़ियों ने साथ नहीं दिया, चलिए वो बात वही 2009 का वर्ल्ड कप, तीनों मैच हार जाते हैं और टीम ग्रुप से ही बाहर हो जाते हैं, ये आगे बढ़ते ही नहीं, सेमीफाइनल भी नहीं खेलते हैं। 2010 का भी वही कहानी जो 2009 में थे, धोनी फिर नहीं जीता पाए, चैंपियंस ट्रॉफी फिर से नहीं जीता पाए धोनी। 2007 का जादू क्यों नहीं चला 2010 में? ग्रुप में ये अफगानिस्तान से, अफगानिस्तान को हराया 7 विकेट से, फिर दूसरा मैच इन्होंने साउथ अफ्रीका को हराया 14 रनों से, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया से हार गए 49 रनों से, और वेस्ट इंडीज से हार गए 14 रनों से, और आखिरी जो मैच था श्रीलंका से वो 5 विकेट से हार गए। आप टीम बाहर हो गई टूर्नामेंट से, आगे भी नहीं बढ़ पाई। चलिए यहाँ पर थोड़ा हो सकता है कि किसी खिलाड़ी ने अच्छा साथ नहीं दिया हो, चलो लग पाई, चलो टूर्नामेंट निकल गया। ये आप नोट करते जाइएगा, ये चौथा था 2006 का आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी, 2007 का मेंस वर्ल्ड कप, 2009 का आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी, 2010 का आईसीसी T20 और 2010 का आईसीसी T20 world cup. ये चार टूर्नामेंट इन्होंने ये हार चुके हैं अभी तक, चार टूर्नामेंट। और चारों टूर्नामेंट में ये 2 टूर्नामेंट में कप्तान थे। ये पांचवा टूर्नामेंट था, ये पांचवा टूर्नामेंट जिसमें ये कप्तान थे और टीम यहाँ पर भी हार जाती है, सेमीफाइनल के लिए भी क्वालिफाई नहीं कर पाती है। अफगानिस्तान यहाँ पर भी ये छोटी देश अफगानिस्तान को हराया 23 रन से, इंग्लैंड को हराया 90 रनों से, और 2012 का T20 world cup था, तो फिर ये हार गए ऑस्ट्रेलिया से 9 विकेट से, 33 गेंद बचे हुए थे, और फिर पाकिस्तान को इन्होंने 8 विकेट से हरा दिया 18 बॉल रहते हुए, फिर हार गए ये साउथ अफ्रीका से जीते। यहाँ पे इन्होंने 3 मैच में 2 जीता और 1 हार के साथ 4 पॉइंट लेके ये तीसरे नंबर पे थे, ये क्वालिफाई नहीं कर पाए। पाकिस्तान बेटर रन रेट की वजह से क्वालिफाई कर गई। चलिए यहाँ पे नेट रन रेट की वजह से धोनी कुछ नहीं कर सकते हैं, चलिए हो सकता है। अब बात करते हैं 2014 का T20 world cup. यहाँ पे पाकिस्तान को हरा दिया 7 विकेट से, वेस्ट इंडीज को हरा दिया 7 विकेट से 2 बॉल रहते हुए, बांग्लादेश को हरा दिया 8 विकेट से 9 बॉल रहते हुए। धोनी का मैजिक चल रहा है, धोनी इस बार भी वर्ल्ड कप लाएगा। ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया 73 रनों से, साउथ अफ्रीका को हरा दिया 6 विकेट से 5 बॉल रहते हुए, और फाइनल में आए, नहीं जीत पाए, 6 विकेट से हार गए श्रीलंका से। फिर क्या हो गया, धोनी तो श्रीलंका के खिलाफ अच्छा खेलते फिर भी 6 विकेट से हार गए, क्यों इस मैच में क्यों नहीं जिता पाए?
है प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की धुन उभार दो।
नोट करते जाइए दोस्तों, यहाँ पे ये इनका सातवां मैच था, ये इनका छठा मैच था आईसीसी का।
आन बान शान या की जान राहो दान, आज एक धनुष के बाण पे उतार दो।
अब बात करते हैं 2015 का ICC world cup.
है प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की धुन उभार दो।
ICC world cup में इंडिया इस बार धोनी का मैजिक चला, इसमें भी कप्तान धोनी, क्यों नहीं मैजिक चला भाई? पाकिस्तान से 76 रनों से जीत गए, साउथ अफ्रीका से 130 रनों से जीत गए, यूएई से 9 विकेट से जीत गए, 187 गेंद बचे हुए थे।
बान शान या की जान खाओ दान, आज एक धनुष के बाण पे उतार दो।
फिर वेस्ट इंडीज से जीत गए 4 विकेट से, 65 गेंद बचे हुए थे। फिर आयरलैंड से जीत गए 8 विकेट से, 79 गेंद बचे हुए थे। फिर जिम्बाब्वे से जीत गए 6 विकेट से, 8 गेंद बचे हुए थे। फिर बांग्लादेश से जीत गए 109 रन से, और क्वार्टर फाइनल में बांग्लादेश को इन्होंने क्वार्टर फाइनल में हराया था। फिर ये सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया के सामने 95 रनों से हार गए। फिर भी धोनी का मैजिक नहीं काम किया, जबकि कप्तान थे, उनको खेलना चाहिए था फ्रंट पे आके, क्यों नहीं खेले? उनको किसी ने मना किया था टीम को जिताने के लिए? ये 7वां आईसीसी ट्रॉफी था इनका, जो कि ये नहीं जीते। फिर 2016 का वर्ल्ड कप देख लीजिए, पहला मैच ये हार जाते हैं न्यूजीलैंड के खिलाफ 47 रनों से, दूसरा मैच पाकिस्तान से जीतते हैं 6 विकेट से, 13 गेंद बची हुई थी। फिर तीसरा मैच ये बांग्लादेश के अगेंस्ट जीत जाते 1 रनों से। फिर चौथा मैच ये ऑस्ट्रेलिया से जीत जाते 6 विकेट से, जो कि सुपर 10 का मैच था। और फिर सेमीफाइनल में हार के जाके वेस्ट इंडीज से हार जाते हैं, 7 विकेट से हार जाते हैं। वहां पे मैजिक नहीं चला फिर धोनी का। ये 8वां मैच था आईसीसी ट्रॉफी का, 8वां मैच था दोस्तों, जहां पे महेंद्र सिंह धोनी टीम को जिता नहीं पाया। आज कहते हैं ना कि आईसीसी ट्रॉफी जिताने के लिए स्पेशलिस्ट था, ये 8वां आईसीसी का ट्रॉफी था जिसमें महेंद्र सिंह धोनी जिता नहीं पाए। अब ये टूर्नामेंट 2017 का टूर्नामेंट जिसमें ये कप्तान नहीं थे, फिर भी खेल रहे थे, फिर भी नहीं जिताया ये, क्यों नहीं जीती टीम? चलिए हो सकता है कप्तान नहीं थे, स्ट्रेटजी नहीं बन पाई, इसीलिए नहीं जीते।
मन करे सो प्राण दे, जो मन करे सो प्राण ले, वही तो एक सर्वशक्तिमान है।
पाकिस्तान जैसे टीम से हार गए, जो कि एक भारत के ऊपर एक शर्मनाक धब्बा लग गया।
मन करे सो प्राण दे, जो मन करे सो प्राण ले, वही तो एक सर्वशक्तिमान है।
पाकिस्तान जैसी टीम से आईसीसी का फाइनल हार गए, इतना, और भी बुरी तरीके से हारे, 180 रनों से हारे।
विश्व की पुकार है ये भागवत का सार है कि युद्ध ही तो वीर का प्रमाण है।
180 रनों से दोस्तों, वो याद होगा आपको क्या क्या गंदा खेला था इंडियन टीम ने।
औरों की भीड़ हो या पांडवों का नीड़ हो, जो लड़ सका है वो ही तो
ये याद होगा दोस्तों कि कितना बुरी हालत, कितनी बुरी तरीके से टीम हारी थी उस टूर्नामेंट में, उस फाइनल में। तो यहाँ पे पाकिस्तान से हारे, वहाँ पे भारत पाकिस्तान को ग्रुप मैच में 124 रन से हराया डीएलएस मेथड से।
की हवस नहीं किसी पे कोई वश नहीं, के भी है ठोकरों पे मार दो।
फिर ये श्रीलंका से हार गए 7 विकेट से।
मौत अंत है नहीं तो मौत से भी क्यों डरे, जाके आसमान में दहाड़ दो।
फिर ये साउथ अफ्रीका से जीत गए 8 विकेट से, 72 गेंद रहते हुए। फिर सेमीफाइनल जीते बांग्लादेश से 9 विकेट से, 59 बॉल बचे हुए थे। फिर पाकिस्तान से हार गए, 180 रनों से हार गए।
मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की धूम उभार दो।
क्यों नहीं जिताया धोनी? अब बात करते हैं, ये दोस्तों नोट कीजिए, ये 8वां टूर्नामेंट था इनका, ये 9वां टूर्नामेंट था आईसीसी का जिसमें ये जिता नहीं पाए।
मान शान या की जान खाओ दान, आज एक धनुष के बाण पे उतार दो।
अब बात करते हैं इनका आखिरी जो आईसीसी ट्रॉफी था 2019। 2019 में भारतीय टीम अपना अभियान की शुरुआत करती है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट 6 विकेट से मैच जीतती है 15 गेंद रहते हुए। फिर ऑस्ट्रेलिया से इंडिया 36 रनों से मैच जीतती है फिर न्यूजीलैंड से मैच नहीं हो पाता है बारिश की वजह से। फिर पाकिस्तान के अगेंस्ट 89 रनों से मैच जीतती है पीएलएस मेथड से। फिर अफगानिस्तान के अगेंस्ट 11 रनों से मैच जीतती है। फिर वेस्टइंडीज के अगेंस्ट 125 रनों से मैच जीतती है। इंग्लैंड के अगेंस्ट हार जाती है 21 रनों से। फिर बांग्लादेश के अगेंस्ट 28 रनों से मैच जीतती है। फिर श्रीलंका के अगेंस्ट 7 विकेट से मैच जीतती है 39 गेंद रहते हुए। और सेमीफाइनल में महेंद्र सिंह धोनी रन आउट हो जाते हैं, टीम को मैच नहीं जिता पाते, 18 रनों से टीम मैच हार जाती है। वहां पर महेंद्र सिंह धोनी दोस्तों ये इनका 8वां आईसीसी ट्रॉफी था जिसमें ये टीम को मैच नहीं जिता पाए। महेंद्र सिंह धोनी खेलते हुए भी टीम को नहीं जिता पाए। तो ये इस खिलाड़ी के लिए जो आज स्टेटमेंट harbhajansingh और gautamgambhir जैसे खिलाड़ी दे रहे हैं, वो उनकी मेहनत का फल था कि टीम ने वो 3 टूर्नामेंट जीता, 2007, 2011, 2013, सिर्फ उनके मेहनत का फल था, जो कि पूरा क्रेडिट महेंद्र सिंह धोनी ले लिए। ये बहुत ही दुखद है और वो दुख ये खिलाड़ियों के जज्बात अब निकल रहे हैं महेंद्र सिंह धोनी, harbhajansingh और gautamgambhir के द्वारा। तो दोस्तों किसी भी खिलाड़ी, आप ऑस्ट्रेलिया से सीखो, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम, हर देश को ऑस्ट्रेलिया से सीखना चाहिए कि ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के पास सब ट्रॉफी है, लेकिन किसी भी खिलाड़ी को इन्होंने भगवान या गॉड नहीं बनाया है, खुदा नहीं बनाया है। इन्होंने इस खिलाड़ी को खिलाड़ी ही रहने दिया है। रिकी पॉन्टिंग ने 2 वर्ल्ड कप जीता है, 2003, 2007, आपको बिल्कुल याद होगा। 2003 का वर्ल्ड कप तो कोई भारतीय नहीं भूल सकता है। 2007 का वर्ल्ड कप जीताया, 2006 का आईसीसी ट्रॉफी जीताया, फिर भी उस खिलाड़ी का उतना नाम नहीं, परफॉर्मेंस खराब होता है, टीम से बाहर जाता है। तो दोस्तों ये था हमारे देश में जो खिलाड़ियों को भगवान बनाने का ये है ना, खास करके कुछ विशेष खिलाड़ी जैसे धोनी हो गए, उनको जिस तरीके का ट्रीट, जिस तरीके से लोग मानने लगे हैं कि अब धोनी धोनी धोनी, ऐसा नहीं है। उसने भी 8 आईसीसी ट्रॉफी में पार्टिसिपेट किया, 3 के अलावा टोटल 11 आईसीसी ट्रॉफी में उसने पार्टिसिपेट किया, 11 में से 3, सिर्फ 3 जीता, 11 टूर्नामेंट आईसीसी में से सिर्फ 3 जीता। तो आप परसेंटेज निकाल सकते हो कितना परसेंट उसने मैच जीता है। 11 में से सिर्फ तीन टूर्नामेंट ही जीत पाया वो, लगभग 20, 28, 30% भी नहीं मैच जीत पाया। तो हम कैसे खिलाड़ी को वैसा दर्जा, जबकि जो मेहनत किया है उस खिलाड़ी को वो दर्जा नहीं मिल पाता है जिसने सिर्फ कप्तानी करी, विकेट के पीछे से रह के आप क्या कर लोगे, कि गेम तो नहीं बदल सकते। आपको सारा कुछ बता दिया। अब ये सारे स्टेटमेंट खिलाड़ियों के हैं, खिलाड़ी जो उनके साथ खेल चुके हैं उनका स्टेटमेंट है। तो दोस्तों I hope ये वीडियो बहुत बड़ा हो गया और आप लोगों को अच्छा लगा होगा, लगेगा, और अगर अच्छा लगे तो चैनल को लाइक कर।